जय हिंद साथियों, वेलकम है सभी स्टूडेंट्स का Ipaper classes पे। कैसे हो भाई? अच्छे होंगे। और चलिए बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि आपकी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स में कांस्टेबल की बच्चों आपकी इसमें वैकेंसी प्रस्तावित है और 2140 Post के आसपास में बच्चों उसमें आपकी वैकेंसी फिलअप की जाएंगी बच्चों, ठीक है ना? बिल्कुल सर। तो उसी के रिगार्डिंग बच्चों अब मैं आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं Ipaper classes पे। और कंप्लीटली हमने बच्चों उसका नोटिफिकेशन जो आपका था, ठीक है ना, उसको हमने रीड आउट कर ही लिया है, सर ने आपको करा ही दिया था बच्चों, ठीक है ना। और ये वैकेंसी बच्चों जल्द ही आपके सामने होंगी, जल्द ही आपके सामने होंगी। तो उसी के रिगार्डिंग बच्चों मैं आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं फिर से अगेन डिफेंस एग्जाम 2024। जितने भी बच्चों आपके एग्जाम इस बार होने जा रहे हैं, मोस्ट ऑफ द बच्चों बहुत ज़्यादा भर्तियां हैं, क्योंकि इलेक्शन की वजह से सारा कुछ बच्चों ये हो रखा है। बिल्कुल। तो बीएसएफ में बच्चों जो आपका कांस्टेबल टीडीएन का जो बच्चों आपका प्रीवियस ईयर पेपर हुआ था, मैं बात कर रहा हूं बच्चों उस पेपर की, और इसको हम बच्चों अच्छे तरीके से करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए बच्चों सेशन को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से बच्चों एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बच्चों। डिफेंस से रिलेटेड बच्चों अगर आप सभी लोगों को कोई सी भी इंफॉर्मेशन चाहिए, चाहे वो बच्चों आपका आर्मी का हो, चाहे वो बच्चों आपका फिर नेवी का क्यों ना हो, ठीक है ना, बिल्कुल, और चाहे वो बच्चों आपका किसी भी डिफेंस के एग्जाम से रिलेटेड क्यों ना हो बच्चों, क्योंकि आर्मी का बच्चों ट्रेड्समैन की बच्चों Post हो जी सर, या फिर बच्चों नेवी में बच्चों आपकी टीडी की Post हो, या फिर बच्चों आपकी इसमें नेवी में आ जाती है बच्चों, और ट्रेड्समैन बच्चों इसमें हो जाती है आर्मी में, ठीक है ना। एंड बच्चों डिफेंस से रिलेटेड आपका कोई सा भी एग्जाम हो तो उसके रिगार्डिंग बच्चों हम थोड़ा सा सीरियस रहते हैं और जो भी अपडेट होते हैं सबसे पहले प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश करते हैं। तो आज है बच्चों आपका डिफेंस का, बीएसएफ का, कांस्टेबल का बच्चों आपका प्रीवियस ईयर पेपर, और जिसकी बच्चों वैकेंसी अपकमिंग है और जल्द ही बच्चों इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन आपके सामने होगा। तो चलिए बच्चों ज़्यादा इधर उधर ना करते हुए आप सभी लोगों के सामने इसका पेपर मैं बच्चों रख देता हूं। और ये रीजनिंग का पेपर है बच्चों आपका पार्ट नंबर फर्स्ट, ठीक है ना। ये चार पार्टों में होता है बच्चों, ठीक है भाई। कितने पार्ट में होता है? चार पार्ट में। आ, सर ने आपको कल बता ही दिया था कि किस तरीके से होता है, पीवाईक्यू बेस्ड कराकर बच्चों, ठीक है ना। प्रीवियस ईयर नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको बता दिया था कंप्लीटली, बट आज हम कर लेते हैं बच्चों इसको जरा देखिएगा। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का पेपर बच्चों आपका होता है, ठीक है ना। इसमें बच्चों आपकी रीजनिंग है, आपका मैथ्स है, ठीक है ना, इसमें जीके है, और फिर बच्चों इसमें आपका बचा रहता है या तो हिंदी या फिर इंग्लिश, वो डिपेंड करता है बच्चों अकॉर्डिंग टू एग्जाम, ठीक है ना, बिल्कुल सर। तो इसमें बच्चों आपका हिंदी होगी, ठीक है, रीजनिंग मैथ जीके, बाकी बच्चों दो पोर्शन में आपका डिवाइड हो जाता है। तो चलिए जी, और जीके वाले सेक्शन में बच्चों आपकी साइंस भी इंक्लूड होती है, ठीक है। बट यहाँ पर बच्चों जो हम बात कर रहे हैं वो रीजनिंग का है, और रीजनिंग में बच्चों हम इसमें क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो बच्चों आपका प्रीवियस ईयर पेपर हो रखा है। बोथ ऑफ लैंग्वेज है बच्चों, अगर देखा जाए तो यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा हुआ है ना, आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, यस सर इंग्लिश में लिखा हुआ है, और यहाँ पे बच्चों आपका हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है ना, बिल्कुल। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट करते हैं बच्चों, आप सभी लोग बनाएंगे कि सर इसका आंसर ये बन सकता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पे लिखा हुआ है बच्चों कि डेविल को हम बच्चों इस तरीके से लिख सकते हैं, तो अदर को हम क्या लिखेंगे, क्वेश्चन ऐसे लिखा हुआ है, बिल्कुल सर डी। और इस तरीके से बच्चों आपको पता होगा कि सर ए का जो कोड होता है वो वन होता है, बी का कितना होता है बच्चों टू, एस का कितना होता है बच्चों आपका आर एस टी उन्नीस, और एफ का कितना होता है बच्चों सिक्स, और आई का होता है बच्चों नौ। इस तरीके से सर ये हल्का सा दिखा दीजिए, ये लो भाई बच्चों, डेविल को बच्चों इन्होंने लिख रखा है कितना सर, डी चार पे होता है, ई पांच पे होता है, यस सर, और वी होता है बाईस पे, और आई होता है बच्चों नौ पे, एल होता है बच्चों बारह पे। आपको पता है बच्चों ए को मतलब अगर देखा जाए तो बच्चों चार डेविल है, D E V I L G, तो ये होता है चार, ये होता है बच्चों पांच, ये होता है बाईस, ये होता है बच्चों नौ, ये होता है बच्चों आपका कितना बारह। इन सभी में से तीन तीन घटा रखा है बच्चों, तीन तीन। जब आप इन सभी में से तीन तीन घटा देंगे तो वो वैल्यू आपकी आ जाएगी कितनी सर, चार में से तीन गया एक, एक पे होता है बच्चों आपका कितना ए। मैं इसको दिखा देता हूँ आपको करके, फिर अगेन बच्चों मैं इसको फास्ट कर देंगे, ठीक है। सर पांच में से तीन गए, कितने बचेंगे दो, यानी कि बी, ठीक है। सर बाईस में से तीन गए बच्चों उन्नीस, उन्नीस में होता है बच्चों आपका एस, यानी कि ठीक है। सर नौ में से तीन गए छह, यानी कि एफ होता है, सिंपल सी बात है। सर बारह में से तीन गए नौ, यानी कि आई होता है, और वो ऑब्वियस सी बात है आप सभी लोगों ने देख लिया। तो सेम यहाँ पे बच्चों आपको इसमें से भी तीन माइनस कर देना है, इसकी प्लेस वैल्यू जो होती है इसमें से भी तीन माइनस, इसमें से भी तीन माइनस, और इसमें से भी तीन माइनस। तो तीन तीन माइनस करते हुए बच्चों आपको क्वेश्चन बनाना है, बहुत ईजी टास्क में हो जाएगा। और ये हो गया बच्चों आपको question number first. Sir O O होता है हमारा कितने पे सर पंद्रह पे होता है, पंद्रह में से तीन के बच्चों कितने बचेंगे बारह, तो बारह में बच्चों पहला ऑप्शन खत्म, दूसरा ऑप्शन भी खत्म। एल होता है बच्चों बारह नंबर पे, ठीक है ना, बिल्कुल। और ये जितने भी अल्फाबेट होते हैं बच्चों, जितने भी अल्फाबेट होते हैं, जितने क्या बच्चों ट्वेंटी सिक्स के आसपास में होते हैं, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स ही होते हैं। तो मैं बात करूं ये आपके टिप पर याद होने चाहिए बच्चों आप सभी लोगों को, ठीक है ना। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि एन की वैल्यू क्या है, आप बताएंगे तुरंत फास्ट फोर्टीन होती है। सर एम की क्या होती है, थर्टीन होती है, ठीक है ना। एक्स की पूछे बच्चों आप तुरंत बताओगे सर ट्वेंटी फोर होती है, ठीक है ना। ये चीज आपको पता होना बहुत जरूरी है, तभी आप कर पाएंगे। तो क्यों, अब बच्चों आपको पता है टी, टी में से बच्चों बी, बीस में से तीन कितने बचे सत्रह, क्या बच्चों सत्रह, तो सत्रह बच्चों आपको कौन सा होता है, ये होता है, क्यों, क्यू आर एस टी। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया बच्चों। मैं यहाँ पे जाने का नहीं आर की तरफ, तो ज्यादा टाइम इधर उधर ना करते हुए पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन और चौथा ऑप्शन गलत, थर्ड नंबर का आपका ऑप्शन सही है। ये थोड़ा सा टाइम इसलिए लगाया जिससे मैं आपको एकदम बेसिक से और अच्छे तरीके से आपको समझा सकूं। क्या आपको समझ में आया? यस सर आ गया होगा मेरे अकॉर्डिंग। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात कर लेते हैं बच्चों, क्या लिखा हुआ है जरा ध्यान दीजिएगा।
यहाँ पे देख पा रहे हैं आप सभी लोग कि सर मणिपुरी जो होता है, मणिपुरी, एक सेकंड बस बच्चों जी, एक सेकंड स्टूडेंट, मणिपुरी मणिपुर से रिलेटेड है तो कथकली किससे रिलेटेड है जी? ये हमारे हैं बच्चों कौन से नृत्य? शास्त्रीय नृत्य। बच्चों कौन से नृत्य हैं ये? शास्त्रीय नृत्य। यस सर, शास्त्रीय नृत्य के अंतर्गत बच्चों दिखाया हुआ है कि अगर मणिपुरी डांस मणिपुर से रिलेटेड है तो कथकली किससे रिलेटेड है बच्चों? कथकली किससे रिलेटेड है? कथकली बच्चों आपका कर्नाटक से नहीं सर, तमिलनाडु से नहीं सर, आंध्र प्रदेश से नहीं सर, केरल से है बच्चों। किससे? केरल से। इसका आंसर बच्चों आपको ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और ये ऐसे क्वेश्चन बच्चों आपके एग्जाम में आ रखे हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। अब बच्चों मैं आपको बताता हूं, जरा देखिएगा कि आ, होते कितने हैं सर? आठ क्लासिकल डांस होते हैं। आठ कितने होते हैं बच्चों? आठ क्लासिकल डांस होते हैं। ये सभी चीजें आपको याद कर लेनी है। अगर मैं आपको बताऊं बच्चों कौन कौन से होते हैं तो केरल का एक और होता है बच्चों, याद रख लीजिएगा, मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम, ठीक है जी। कौन सा है बच्चों? मोहिनीअट्टम है। बाकी दोस्तों आपके बचते हैं वो कौन कौन से हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, जरा एक सेकंड रुकिएगा जी। ओडिया होता है बच्चों, ओडिशा का। कथक है बच्चों यूपी का, ठीक है। मणिपुर है बच्चों, मणिपुर का, मणिपुरी है बच्चों, मणिपुरी मणिपुर का, ठीक है ना, बिल्कुल। एंड हाँ जी, भारतनाट्यम हो गया, ठीक है। एक हो गया बच्चों आपका सत्रिया नृत्य, ठीक है सर, ये हो गया सत्रिया, ठीक है बच्चों। एंड कितने हो गए? तो एक मणिपुरी, दो, तीन, ठीक है ना, और बच्चों आपका चार और पांच, छह, बच्चों छह मैंने आपके स्क्रीन पर लिखा दिए, टोटल आठ होते हैं, ठीक है ना। बस बच्चों मैं अभी आपको जस्ट बता दूंगा, एक सेकंड रुकिएगा। बाकी ये छह के छह आप सभी लोगों को पहले लर्न कर लेने होते हैं आठ बच्चों, ठीक है ना। और इसमें से बच्चों आपको कौन कौन से रह गए मैं एक सेकंड बस अभी बता दे रहा हूँ, थोड़ा सा मैं रिमाइंड कर लूँ क्योंकि गलत चीजें बताऊंगा कोई फायदा नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है ना, बिल्कुल। और जितने भी बच्चों आपके क्लासिकल डांस हैं इनको डिसाइड कौन करता है कि कौन सा क्लासिकल है कौन सा फोक डांस है बच्चों? क्लासिकल डांस को डिसाइड करने वाली जो एजेंसी है, जो सा मंत्रालय है, वो है बच्चों आपका संगीत नाटक अकेडमी। कौन से बच्चों? संगीत नाट्य अकेडमी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं जो आप सभी लोगों को लिखाया है मैंने, करंट अफेयर से रिलेटेड है बच्चों आपका। संगीत नाट्य अकेडमी डिसाइड करती है कि कौन सा क्लासिकल डांस है और कौन सा बच्चों आपका फोक डांस है। फोक डांस तो बच्चों बहुत सारे हैं, ठीक है, बिल्कुल।
जी। एक है बच्चों आपका कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, अभी याद आया बच्चों, हल्का सा जस्ट अभी याद आया। कुचिपुड़ी हो गया आंध्र, आंध्र प्रदेश का, तमिलनाडु का भारतनाट्यम, कर्नाटक का यक्षगान होता है बच्चों, वो आपका फोक डांस है, ना कि बच्चों आपका ये। केरल का बच्चों मैंने आपको बता दिया, मोहिनीअट्टम है, छह सात हो गए ना, ये सर सात हो गए, और कौन सा रह गया बच्चों, यक्षगान नहीं है बच्चों, ये फोक डांस है, ठीक है। अभी मैं बता दूंगा, हल्का सा बच्चों आ जाएगा तो याद। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आओ, चलो इसी बात पे चलते हैं आगे जी। 24 को इस तरीके से लिखा जा सकता है, तो 210 को क्या लिखा जाएगा बच्चों बताओ जी। 24 अगर रिलेटेड है बच्चों आपका 60 से, तो सर सिंपल सी बात है, 24 है ना, 24 का सर मैंने कर दिया हाफ, कितना आ गया 12, गुना कर दिया 5 से, बच्चों आ गया 60, हो गया क्वेश्चन। सर 210 का कर दिया हाफ, कितना आ गया सर 105, और 105 की मल्टीप्लाई कर दी 5 से, कितना आ गया सर 525, ठीक है। कौन सा ऑप्शन बच्चों, ऑप्शन नंबर सी। बेसिक सा क्वेश्चन हो गया ना बच्चों जी। सर नेक्स्ट, नेक्स्ट देख लो भाई सभी के सभी क्या लिखा है, शिक्षक अगर रिलेटेड है छात्र से बच्चों, अगर टीचर रिलेटेड है स्टूडेंट से, टीचर रिलेटेड है स्टूडेंट से लिखा हुआ है, तो पॉइंटिव किससे रिलेटेड होता है बच्चों आपका, फॉलोवर से, डिसिपल से, डाइटी से बच्चों, यानी कि शिष्य से, अनुयायी से, पुजारी से, देवता से। बच्चों जो बिशप होता है, बिशप होता है वो होता है बच्चों आपको किससे रिलेटेड, पुजारी से बच्चों, किससे, पुजारी से, किससे बच्चों, प्राइस्ट, ठीक है ना। हो जाएगा क्वेश्चन आपका, ये भी हो गया सर, ऑप्शन नंबर बच्चों इसका हो गया सी आंसर, ठीक है। आगे अगेन बच्चों आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 है, बुक्स को अगर बच्चों रीड आउट किया जाता है तो पिक्चर को क्या किया जाता है, खरीदा जाता है, लाइब्रेरी, या फिर बाई किया जाता है, लिसन, या फिर सी। सिंपल सी बात है, किताब को बच्चों पढ़ा जाता है तो बच्चों चित्र को क्या किया जाता है, देखा जाता है बच्चों, सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, सी है और सी भी है, बिल्कुल देख लो क्या कॉम्बिनेशन बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 है बच्चों, यहाँ पे देखिएगा, अगर बच्चों लिखा जाए इथेंटिसिटी जो है, एथनिक इथेनिक सॉरी इथेनिकसिटी है बच्चों, इसको इन्होंने क्या कर रखा है कि E T H N I, E T H N I, यहां से बच्चों आप सब लोग देख पा रहे होंगे, इसको इन्होंने अपोजिट करके लिख दिया है, ठीक है, और C I T Y, C I T Y ये हो गया। सेम बच्चों यहाँ पे लिखा हुआ है H O P E F U L, H O P E ये तो नहीं होगा, एफ यू एल ये भी नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है लास्ट की चार डिजिट बच्चों इन्होंने उलट के करके लिख रखी है, ये रही। तो सेम यहाँ पे बच्चों एफ यू एल आएगा सबसे पहले, एफ यू एल, तो एफ यू एल ठीक है, एफ यू एल ठीक है, H O P E, H O P ये नहीं होगा, ये होगा बच्चों ऑप्शन, क्योंकि H O P E F U L E T H I E T H N I C I T Y, same इसको आपको लिख देना है बच्चों। अगर देखा जाए तो मिरर वाली कंडीशन में, अगर इधर जो राइट में इधर लेफ्ट में जाएगा, सीधा सीधी बात ये, मिरर वाली कंडीशन यहाँ पे अप्लाई हो रखी है।
ठीक है, नेक्स्ट सेवन नंबर का है बच्चों, swimming is related to river, तो हाइकिंग बच्चों किससे रिलेटेड है? हाइकिंग, स्विमिंग बच्चों सिंपल सी बात है रिवर में की जाती है ना, यस सर। तैरना बच्चों नदी में तो आ, होता है जैसे, तो चढ़ाई कहाँ पे होती है बच्चों? चढ़ाई जो होती है, हाइकिंग जो होती है बच्चों, चढ़ाई वो कहाँ होती है बताओ जल्दी से। सिंपल सी बात है सर, पर्वत, तालाब में थोड़ी ना होती है बच्चों, सड़क पे थोड़ी ना होती है, ना ही समुद्र में, कहाँ पे होती है बच्चों? पर्वत, यानी कि माउंटेन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट से फिफ्टीन तक बच्चों आपके ये इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, आपको पता भी होगा, आपने मल्टीपल एग्जाम दिए हुए हैं तब। ठीक है, बिल्कुल। प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से आप सभी लोगों को विषम संख्या, अक्षर या फिर युग्म पहचानना है और उसका आंसर बच्चों टिक करना है। ठीक है, अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो बच्चों लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है ना। और डिफेंस के बच्चों जितने भी आपके एग्जाम होते हैं उससे रिलेटेड बच्चों हमारे पास में अच्छी टीम है और उस टीम के पास में बच्चों एक अच्छा एक्सपीरियंस भी है, ठीक है ना, बिल्कुल। क्योंकि आपका आर्मी का एग्जाम बच्चों, आपका नेवी का एग्जाम बच्चों आपका ये करा चुके हैं ऑलरेडी, और प्लस में बच्चों मैं आपको फिर से अगेन बता देता हूँ, आईसीआर का एग्जाम बच्चों वो भी कराया जा चुका है हमारे द्वारा, और बच्चों डीएफसीसीआईएल का बच्चों वो भी कराया जा चुका है हमारे द्वारा, ठीक है ना। तो ऐसी बात नहीं, एक्सपीरियंस भी है बच्चों, ठीक है, बिल्कुल। तो मैथ्स के स्पेशल हैं बच्चों, रीजनिंग के भी स्पेशल है अपने पास में, और बच्चों आपके जीके के जितने बचते हैं बच्चों आपके पार्ट उनके भी स्पेशल हैं टीचर, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस आप सभी लोगों का क्या बच्चों प्यार चाहिए, और वही बच्चों आप सभी लोगों को आ, हमारे लिए बच्चों रेडी करना है। तो क्वेश्चन नंबर एट करते हैं, चलो ये तो चलती रहेंगी बातें। लिखा क्या है आपको इन चारों ऑप्शन में से जितने भी आठ नौ दस ग्यारह क्वेश्चन ये भी हैं बच्चों, इन सभी में ओड क्वेश्चन आपको ओड ऑप्शन फाइंड आउट करना है। सर ये पता है ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है, ये कितने का सर टेन की पावर थ्री, ये कितना फोर की पावर थ्री, और ये बच्चों आपके आठ की पावर तीन। तो ऑप्शन नंबर बी इसका अलग है सर, डिफरेंट है। नेक्स्ट सर ये टेन है ना, ये सर ये भी ट्वेंटी फोर, ये बच्चों आपका ये, इसको बोल देता हूँ बच्चों आपका मैं आठ का स्क्वायर और चार की पावर तीन, बाकी कोई ऑप्शन हो सकता है ऐसे नहीं, तो option number C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट सर सीपी लिखा है यहाँ पे, हाँ भाई C P F R D Q और पी ओ, आपको इसमें से ओड फाइंड आउट करना है। क्या करना है बच्चों, ओड फाइंड आउट करना है, ठीक है। चलो ये आपके होमवर्क का, ठीक है। एक दो क्वेश्चन आप भी करो, आप इनकी प्लेस वैल्यू याद करो, प्लेस वैल्यू अगर आपको याद हो जाए तब जाकर बच्चों आप इस क्वेश्चन को बनाइएगा, आप सभी लोग आसानी से बना पाएंगे, ठीक है, बहुत आसानी से बना पाएंगे। नेक्स्ट इलेवन, पब्लिशर है, ऑथर है, नॉवेलिस्ट है, पोएट है जी। पब्लिश सर्च है जो भी होता है बच्चों, और ऑथर है, लेखक है, उपन्यासकार है और कवि है। तो बताओ मुझे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
जी। ऑथर, पोएट और पब्लिशर तीनों बच्चों क्या होते हैं, और नॉवेलिस्ट। तो नॉवेलिस्ट, पोएट और ऑथर ये तीनों तो बच्चों एक ही कैटेगरी के हैं। ये ऑप्शन आपका अलग है क्योंकि बच्चों ये पब्लिश करता है, यानी कि बच्चों इसके द्वारा किताबें क्या होती हैं, छपती हैं प्रकाशक के द्वारा। बाकी उपन्यासकार, लेखक, कवि तीनों एक होते हैं, ठीक है, ठीक है ना जी। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, यहाँ पे देखिएगा कि इस क्वेश्चन को आप कैसे बना पाएंगे। क्या लिखा है जल्दी से बताओ बच्चों जी। तो आप बता पाएंगे कि क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन, सॉरी थर्टीन भी है, ट्वेल्व भी है, थर्टीन भी है बच्चों, ये आपके सेम है सारे यहाँ तक, ठीक। फाइनली बच्चों सबसे पहले आप सभी लोगों को पता होगा कि हमें इसकी वैल्यू, प्लेस वैल्यू पता है, जैसे मैंने आपको, आपको पहले क्वेश्चन छोड़ के आया हूँ, अगर आप इसको बना पाएंगे, अदरवाइज नहीं, जो होमवर्क में दिया है। जी सर इसको कर लेते हैं। चलो मैं बच्चों इस वाला बताता हूँ आपको कैसे करना है। डब्ल्यू टी क्यू एन होता है बच्चों, क्या लिखा हुआ है, डब्ल्यू टी क्यू एन। इसका मतलब क्या है सर, डब्ल्यू की प्लेस वैल्यू लिखो, टी की लिखो, फिर क्यू की लिखो बच्चों, फिर बच्चों उसके बाद में एन की लिखो जी। डब्ल्यू की लिखी बच्चों ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी, सत्रह और बच्चों तेरह, सॉरी फोर्टीन, सेम फोर्टीन, ग्यारह, आठ, पाँच, same two, five, eight, eleven, one, four, nine और बच्चों आपका थर्टीन। सर चौदह और तीन सत्रह और तीन बीस और तीन तेईस, सर पाँच तीन आठ और तीन ग्यारह और तीन चौदह, एक और तीन चार, चार और तीन सात होना चाहिए था यहाँ पे, तो सात होना चाहिए था ना, चार और तीन सात और नौ और चार तेरह। तो यहाँ पे बच्चों आपका ऑप्शन नंबर यही डिफरेंट है क्योंकि दो और तीन पाँच, पाँच तीन आठ और तीन ग्यारह, ये सारे सही हैं, बाकी ये वाला इसमें ऑप्शन अलग है, ठीक है, क्लियर हो गया। ऐसे करना था वाला क्वेश्चन आप कर पाएंगे। किंग की जो फीमेल होता है वर्जन बच्चों वो क्वीन होता है, बिल्कुल भाई। प्रिंस का प्रिंसेस होता है, हीरो का हीरोइन होता है बच्चों, विच का वैम्पायर, ये थोड़ा सा डिफरेंट है बच्चों, ठीक है ना। Next, radish, carrot, potato, beetroot जी, मूली, गाजर, आलू, चकुंदर। बताओ जल्दी से कैसे करना है इस क्वेश्चन को। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है बच्चों आपका ये वाला।
ठीक है, मूली ये भी आपको पता है दोस्तों कहाँ पे होती है, आलू भी पता है, गाजर भी सिंपल सी बात है, और चकुंदर भी। जी बताएं फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर आप 14 का, देन फिर 15 की बात करेंगे। थोड़ा सा बच्चा आपको टाइम दे दे रहा हूँ, कोई बात नहीं। चलो ये आप होमवर्क में ले लो, बनाना जरा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है भाई। नेक्स्ट 124 is related to 164, 14 इस तरीके से लिखा हुआ है क्वेश्चन, आपको बताना है इसका आंसर क्या है। सर मैंने इनका डिफरेंस ले लिया, 0 और 4 आ गया, 0 और 4 आ गया, 0 और 4 आ गया बच्चों, 0 और बच्चों 30 आ गया, 3 8 में से 5 गए 3 आ गया ना, तो option number D is the difference, ठीक है भाई, डिफरेंट आ गया। नेक्स्ट करते हैं बच्चों इनको अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी के लगा देते हैं बच्चों इन क्वेश्चन को, जरा देखिएगा 16 और 17 क्या लिखा है ये बच्चों आपकी स्क्रीन पर। सबसे पहले बच्चों ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो फर्स्ट आपको चेक करना है कि ऑप्शन बच्चों ऑप्शन ऑप्शन के अकॉर्डिंग करिएगा फर्स्ट, सेकंड बच्चों करते हैं फिर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, सेकंड ऑप्शन जो रहता है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। बट यहाँ पे ध्यान दो, 2 और 3 है ना बच्चों, तो आप सभी लोग सबसे पहले 2 और 3 में डिसाइड कर लो कि कौन सा ऑप्शन पहले आएगा। सर 2 में वी ओ आई, बच्चों 2 में वी ओ सी, तो आपको पता लग गया सर 3 पहले आएगा, 3 पहले आएगा तो इसको छोड़ दो, ये दोनों ऑप्शन आपके खत्म हो गए, ठीक है ना, क्योंकि उनके पहले 2 है। अब देख रहे हैं बच्चों 2 और 4 में से इनमें कौन सा पहले आएगा, तो 2 और 4 में डिसाइड कर लो सर वी ओ आई और V O L, sir A B C D F G H I, तो आपको पता लग गया कि बच्चों 3 के बाद में कितना आने वाला है, 2 आने वाला है, तो सिंपल सी बात है, तो आपका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, हाँ भाई ये वाला खत्म हो गया था, 3 के बाद में फिर बच्चों कौन सा आएगा, 2, तो 3 के बाद में 2 वाला ही ऑप्शन था ये रहा, क्योंकि ये दोनों तो ऑप्शन आपके कट चुके थे, और इन दोनों मैंने 2 और 4 में चेक किया तो 4 में से 2 पहले आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। सेम नेक्स्ट अगेन मैं आपको बताता हूँ, जरा ध्यान दीजिएगा, बीट, बियर, बीइंग और बीन। आपको पता है बच्चों 4 4 और 4 और 1 लिखा हुआ है, तो 4 और 1 में सबसे पहले ढूंढ लो ना कौन सा पहले होगा, sir B double E B double E N होता है बच्चों, सिंपल सी बात है, P Q R N S T, ठीक है, तो एन पहले आएगा तो 4 पहले आएगा, तो ये वाला ऑप्शन तो खत्म हो गया ना। अब 4 के बाद में क्या है बच्चों, 2 और 3 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 3 है, 2 और 3 में से डिसाइड कर लो कौन सा पहले आएगा। सर दो दो में A B C D E E 2 आएगा बच्चों पहले, 4 के बाद में इतना कंफर्म हो गया कि 4 के बाद में 2 आएगा, तो इसमें भी 2 है, इसमें ये वाला नहीं आएगा ऑप्शन। अब 2 के बाद में बच्चों क्या, 1 और 3, 1 और 3 में से देख लो कौन सा पहले आएगा, बी ई ई और बच्चों बी ई आई, तो 4 के बाद में बच्चों 1 आएगा, सॉरी 2 के बाद में, तो ये वाला भी खत्म हो गया, तो एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा ना, ये सर बन जाएगा। चले आगे, चलो क्वेश्चन नंबर 18 है, चलो इसको बनाओ फटाफट जल्दी से, और 19 और 20 बहुत बेसिक बेसिक से क्वेश्चन है बच्चों, आपके एग्जाम में आ रखे हैं और आप इनको बहुत आसानी से बना पाएंगे, क्योंकि आपका जो पेपर होता है बच्चों डिफेंस का इतना हैवी नहीं होता है, क्योंकि उसका बच्चों उसमें क्या होता है पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है और आपका पीईटी होता है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। तो इन दोनों में बच्चों बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो छट जाते हैं, जो शॉर्ट लिस्टेड नहीं हो पाते, ठीक है ना, बिल्कुल। Sir F L A, F के बाद में क्या आता है बच्चों जी, जी के बाद में बच्चों क्या आता है एच, एच के बाद में बच्चों क्या आता है आई, आई के बाद में बच्चों आपका आएगा जे, और जे बच्चों केवल एक ही ऑप्शन है, तो ये वाला ऑप्शन भी खत्म, ये वाला भी खत्म, ये वाला भी खत्म, इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। क्या ये समझ में आया? ये सर आ गया। नेक्स्ट, ठीक है, बताओ भाई बच्चों फटाफट क्या होगा इसका आंसर, क्या आने की संभावना है यहाँ पे? 135 लिखा हुआ है, 126 है बच्चों यहाँ पे, 353 है, और यहाँ पे बच्चों आपको कौन सा ऑप्शन आएगा? 739। जी सर इसको माइनस कर लीजिए, क्या 6 में से 5 गया 1, 2 में से 12 में से 3 गए 9, ठीक है, इसमें से माइनस किया तो कितना है 7, बच्चों कितना आ गया 7, और 4 में से 2 गए 2, ठीक है, एक आ जाएगा बच्चों, हाँ एक आएगा ना, क्योंकि 7 और 6 13 है, 2 2 4 और 1 5, 2 और 1 3। यहाँ पे कितने का डिफरेंस आएगा कंफर्म नहीं, यहाँ पे कितने का आएगा। चलो क्वेश्चन थोड़ा सा तो भाई अच्छे लेवल का है, इसको हल्का सा बच्चों लगाओ, आप भी माइंड लगाओ, मैं भी करता हूँ कोशिश बच्चों आप सभी लोगों के साथ, ठीक है ना, करो जल्दी से टैकल। इनका डिफरेंस कितना आएगा सर 36, इतना तो कंफर्म हो गया बच्चों कि यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐड हो रहा है, गुना करके ऐड हो रहा है कि या फिर डायरेक्टली हो पा रहा है, ये तो कंफर्म है, ठीक है जी। 7 से 13 टाइम, 7 से मैंने इसको काटा, 7 एकम 7, 5 बचा 12 57 नहीं जी। चलो इस क्वेश्चन को बच्चों लास्ट में करेंगे या फिर इसको मैं बाद में कराऊंगा, ठीक है ना, इसको रिजर्व कर लो।
लेवल अच्छा है, टाइम इस पर ज़्यादा स्पेंड नहीं करना है, क्योंकि बच्चों जब आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ जाए नहीं हो तुरंत स्किप करो तुरंत, बट हमें नहीं करना है क्योंकि बच्चों अभी तो हम अपने घर है ना, एग्जाम में थोड़ी ना है, तो इसका सॉल्यूशन जरूर बनाएंगे हम, ठीक है ना। हल्का सा बच्चों इसमें टाइम अलग से निकाल के मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा इसका सॉल्यूशन। कहाँ मिलेगा? telegram पर प्रोवाइड करा दूंगा बच्चों, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा Ipaper classes के नाम से, ठीक है। The next question number twenty, जरा देखिएगा क्या लिखा हुआ है सर। चार, यहाँ पे सात, यहाँ पे तेरह, यहाँ पे बाईस, तो चार और तीन बच्चों कितने होते हैं? सात, सात और बच्चों कितने होते हैं अगर देखा जाए तो छः, तेरह, तेरह प्लस के नौ कितने होते हैं बच्चों? बाईस। सर तीन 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 छः तीन नौ और तीन बारह, दो दो चार और दो और एक तीन, तो थर्टी फोर, तीन दूनी छः, तीन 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 चौक बारह, तीन पंचे पंद्रह, पंद्रह बच्चे ऐड कर देते हैं, आ रहा है आंसर? हाँ सर हो रहा है। तो कितना आ गया? ऑप्शन नंबर ए हो गया जी। ए के बाद में बी है ना, बी के बाद में सी, सी के बाद में डी। चलो यहाँ तक आ गए हम। आगे सर सी, सी के बाद में डी, डी के बाद में ई, ई के बाद में एफ, एफ भी आ गया बच्चों, ये लो डी एफ, ये खत्म ऑप्शन आपका, ये वाला भी खत्म, ठीक है sir. F E F G H D F H, बच्चों डी एफ एच इसका आंसर होगा आपका, और ये आपका ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है। कौन से वाला? बी। नेक्स्ट 22, 23, 4, 5 जो भी है, चलो कर लेते हैं। 2 3 4 5, ठीक है, और 6 करते हैं बच्चों इन सभी को। सर सात है बारह है, इस तरीके से लिखा हुआ है, चलो इसको देखो बच्चों फटाफट। सर सात है बारह है, बिल्कुल भाई, सात और पाँच बारह, बारह और दस बच्चों बाईस, आपको पता लग गया पाँच दस, तो फिर अगली बार पंद्रह आएगा, पंद्रह में बच्चों कितने ऐड कर देंगे बाईस, तो बाईस दस बत्तीस और पाँच सैंतीस। नहीं सर कुछ और है फिर, चलो कुछ और है ना, हाँ जी, इसकी गुना दो करो, माइनस के दो कर दो, आपका फोर ट्वेल्व आ जाएगा। फिर गुना दो कर दो बच्चों, बारह दूनी कितना होता है चौबीस, चौबीस माइनस के दो कितना आ गया बाईस, कितना जाएगा बाईस, तो ये आ गया। अब बाईस गुना दो करेंगे बच्चों कितना जाएगा चवालीस, चवालीस में से दो माइनस करेंगे कितना जाएगा बच्चों आपका फोर्टी टू, इसका आंसर है। फोर्टी टू में बच्चों दो से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस के दो कर देंगे, फिर बच्चों ये आ जाएगा कितना बयालीस दूनी चौरासी एटी टू, जो कि आपका आगे आ रखा है, ये रहा। नेक्स्ट तेईस, सर दो और एक तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और चार नौ, नौ और आठ सत्रह, इस तरीके से आपका दे रखा है कि सर एक एक दो, दो दो चार, चार चार आठ और आठ आठ सोलह, तो सोलह और सत्रह कितना होते हैं बच्चों आपको पता है, ऑप्शन नंबर ए होता है तैंतीस, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन है, बस आपको कर लेने हैं बहुत फास्ट तरीके से, ठीक है। फास्ट तरीका बच्चों आपको फास्ट स्ट्रेटेजी अपने लेके चलनी हो तब आप कर पाएंगे। टाइमिंग थोड़ा सा बच्चों आपका होता है, मेरे अकॉर्डिंग एक घंटे के आसपास का होगा।
ठीक है, चलो देखो यहाँ पे सर सी ऐसे देखा बच्चों, C D F G H I जो भी है, तो देखो जल्दी से फटाफट। Sir C H M R G, C D E F G H C, बच्चों यहाँ पे क्या लिखा हुआ, ई, ई के बाद में एच तक जाने के लिए आप क्या करेंगे, E F G H I J, sorry J है ना, जे, जे से एम तक जाने के लिए के एल एम, ओ है ना, पी क्यू बच्चों आर, टी है ना, यू और वी के बाद में बच्चों क्या आएगा, T U V W, W आ गया ना, तो ये भी खत्म और ये वाला भी खत्म, डब्ल्यू आ गया, यस सर। सर ए, ए के बाद में क्या आ रहा है बच्चों, ए के बाद में कितना आ रहा है, हाँ भाई A B C D E F, F G H I J K, बिल्कुल। तो चलो डब्ल्यू और यू तक तो क्लियर है, यानी कि यू तक तो यू तो आना ही आना है, दोनों ऑप्शन में है। लास्ट वाला देख लेते हैं बच्चों, लास्ट वाला यानी कि सी के बाद में जो आएगा बच्चों, सी से बच्चों आपका जे किस तरीके से आ रहा है वो देख लेते हैं बच्चों। सी अगर आपका कितने पे, तीन पे, तो जे दस पे होता है, और ये बच्चों पंद्रह पे, ये बच्चों आपका बीस पे, और ये बच्चों आपका आएगा फिर यहाँ पे कौन सा, पाँच दस पंद्रह बस पच्चीस, तो वाई आ जाएगा, वाई ऑप्शन नंबर ए होगा बच्चों इसका आंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है जी। आगे चलो नेक्स्ट, 25 एंड 26, ठीक, 25 बारह दूनी चौबीस बच्चों ये लिखा हुआ है जिस तरीके से, आपको बताना क्या होगा, बारह दूनी चौबीस गुना दो प्लस दो गुना दो प्लस दो गुना दो प्लस दो इजक्वल टू एक सौ दस, ठीक है। नेक्स्ट अगर इफ ए, ए को एक लिखते हैं, B A D B I add बच्चों इस तरीके से लिख देते हैं तो क्या होगा सर, दो और एक तीन और चार, चार दो छह और एक सात, तो एच को क्या लिखते हैं आठ एक और बीस, तो बीस और एक इक्कीस, इक्कीस और आठ कितने होते हैं बच्चों आपके ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन। बी को अगर बच्चों होती प्लेस वैल्यू टू है बच्चों, इसका स्क्वायर करके लिखा हुआ है, ये होती है बच्चों, सॉरी दुगना लिखा हुआ, दुगना मल्टीपल टू, ये भी बच्चों आपका मल्टीपल टू लिखा हुआ है, ये भी बच्चों आपका मल्टीपल टू लिखा हुआ है, तो इसका मतलब क्या हुआ सर चार, ठीक है, और ओ कितने पे होता है सर पंद्रह, और जी कितने पे होता है बच्चों आपका सात पे, एफ जी, तो पंद्रह और चार उन्नीस और सात कितने होते हैं सर छब्बीस, और छब्बीस का दो गुना कितना होता है सर बावन, फिफ्टी टू बच्चों कौन सा fifty two, option number B, okay yes sir. अब आप मुझे बताओ बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इस वाले क्वेश्चन का आंसर।
ठीक है बच्चों, अब वही वाली बात है, अब वही बच्चा इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएगा जिसने बच्चों पूरा पेपर ध्यान से नहीं देखा। अगर जिसने ध्यान से देखा होगा ना वो इस क्वेश्चन को बना पाएगा बहुत आसानी से। नेक्स्ट बच्चों ये ट्वेंटी नाइन है, ट्वेंटी नाइन में बच्चों इस तरीके से लिखा जा सकता है फेथ को, हैबिट को इस तरीके से लिखा जा सकता है, तो हेल्थ को कोडेड बच्चों इस तरीके से। तो बिलीफ को क्या लिखा जाएगा बच्चों, बिलीफ को क्या लिखा जाएगा जी? बी यहाँ पे बच्चों पांच लिखा जा रहा है, सभी ऑप्शन में पांच है। ई है ना बच्चों, ई, ई को क्या लिख रहे हैं सर? ई को पता नहीं, ई को लिख रहे हैं बच्चों नाइन, तो पांच के बाद में नौ आना चाहिए, आ गया बी ई। अब क्या है बच्चों एल, एल क्या लिख रहे हैं सर? एल लिख रहे हैं H E L T H, H E L, L बच्चों आपका एच ई ए एल, तो ये आ जाएगा बच्चों चार, पाँच नौ चार, सभी ऑप्शनों में, वही बहुत अच्छी बात है। H E L, L बच्चों क्या लिख रहे हैं सर? एल का भी कंफर्म नहीं, क्या लिख रहे हैं? B E L I, I आएगा, सॉरी आई आएगा ना बच्चों, आई, आई होता है बच्चों आपका क्या है कोडेड? आई का कोड क्या है? एक सेकंड सर, आई बच्चे यहाँ पे लिखा हुआ है H A B I T, I को क्या लिख रहे हैं सर? सेवन। सर उनसठ सैंतालीस, उनसठ सैंतालीस, उनसठ सैंतालीस, ये खत्म, ये वाला भी खत्म, ठीक है। आगे देख लेते हैं, एट नाइन नाइन आएगा बच्चों, एफ है ना लास्ट में, एफ, तो सर एफ है तो आठ आना चाहिए लास्ट में, लास्ट में आठ आना चाहिए, हो गया, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन के आसपास में बच्चों जो मैंने आपका पेपर ले रखा था ये वाला, इसमें तीस क्वेश्चन थे, एक पेपर बच्चों आपका एक क्वेश्चन आपके मैथ्स वाले में चला गया, फिर जीके वाले में। तो फाइनली बच्चों आपका जो पेपर है आपका बी एस एफ एफ, ठीक है ना भाई, B S F border security force का बच्चों आपका था पेपर जो मैंने आपको करा दिया, जिसमें आपके लगभग लमसम पचास क्वेश्चन के आसपास आते हैं। मैंने बच्चों आपको तीस कराए और बाकी बचे हुए बच्चों नेक्स्ट क्लास में करा दूंगा अपने अकॉर्डिंग, ठीक है ना भाई, बिल्कुल। तो कैसा लगा सेशन एक बार आप सभी लोग जरूर बताइएगा, और मैथ्स की क्लास के लिए आप सभी लोग रेडी हो जाएगा, क्योंकि बच्चों मैथ्स की और रीजनिंग की दोनों क्लासेस आपकी अवेलेबल हैं और दोनों आपको मिलनी शुरू हो भी गई हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। Ipaper classes के वीडियो सेक्शन में जाकर आप विजिट करो, वहां पर बच्चों आप सभी लोगों के लिए अपडेट किसी भी तरीके की सभी चीज़ों की वीडियो आपकी बच्चों वहां पर आ जाती हैं, अपलोड कर दी जाती हैं, ठीक है। और जो जिस चीज़ बच्चों जो पॉसिबल ना हो उसके लिए हम telegram है ही अपने पास ऑन टाइम बच्चों, क्योंकि पॉसिबल तो सब चीज़ें हैं बट एट अ टाइम को कंडीशन को देखते हुए कभी कभी ऐसा होता है कि नहीं बनाने का मतलब टाइम मिल रहा वीडियो का, तो डायरेक्ट ही बच्चों उसको रिटर्न फॉर्मेट में telegram पर बच्चों उस अपडेट को प्रोवाइड करा देते हैं। तो telegram का नाम बच्चों Ipaper classes के नाम से, वहां आप सभी लोग उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है भाई जी सर। तो चलिए बच्चों सेशन कैसा लगा सभी अपने कमेंट्स जरूर शेयर करिएगा और इस क्लास को भी शेयर करिएगा। तो चलो बच्चों, जय हिंद टू ऑल ऑफ यू।